Good afternoon everyone. Current affairs to MCQ की सीरीज में इलेवेंथ ऑफ नवंबर पे हम पहुंच चुके हैं और यहाँ पे the Hindu, Indian Express, PIB के जो current affairs हैं उसको हम एमसीक्यू के थ्रू कवर करने वाले हैं। This is brief introduction about me. My name is Prince Luthra, all India rank 577 from UPSC CSE 2014 batch. चलिए जो टॉपिक्स हम देखने वाले हैं वो देख लेते हैं एक बार। तो Shanghai Cooperation Organization के बारे में डिस्कशन होगा हमारा। RATS क्या है, RATS के बारे में देखेंगे। पहले भी RATS के ऊपर क्वेश्चन जो है प्रीलिम्स के अंदर आ चुका है UPSC के अंदर। Armenia का जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसके बारे में जानेंगे। Greater Male Connectivity Project क्या है, इसके ऊपर भी आर्टिकल्स दिए गए थे न्यूज़पेपर के अंदर, इसके बारे में जानेंगे। मालदीव्स के ऊपर भी एक क्वेश्चन है। एनजीटी काफी न्यूज में रहता है और आजकल क्योंकि विंटर्स आ रहे हैं इस वजह से पोल्यूशन जो है और एयर क्वालिटी वो डिग्रेड हो रही है, इस वजह से जो एनजीटी है काफी न्यूज में रहती है, इसका ऊपर भी एक एमसीक्यू हम डिस्कस करने वाले हैं। TataMD's CHECK क्या है ये देखेंगे। CRISPR टेक्नोलॉजी पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, एक नई चीज इसके बारे में जानने को मिलेगी अभी हमें। श्री शक्ति चैलेंज क्या है इसके ऊपर एक एमसीक्यू डिस्कस करने वाले हैं और एक फाइनल क्वेश्चन जो हमारा है वो Delhi special police establishment act के बारे में है। So this is the brief introduction which you know. And यहाँ पर अगर आपको कोई भी डाउट है तो at the rate Prince underscore Luthra के ऊपर आप मुझसे पूछ सकते हैं टेलीग्राम के ऊपर। तो टेलीग्राम के ऊपर डायरेक्टली मुझे मैसेज कर सकते हैं सो that आपके जो भी प्रीलिम्स, मेंस या इंटरव्यू को लेकर डाउट्स हों उसको सॉर्ट आउट किया जा सके। चलिए, मार्किंग स्कीम आप जानती हैं, जो लोग नए हमारे साथ जुड़े हैं उनके लिए मैं बता दूं कि छह या छह से ज्यादा क्वेश्चन आपको करेक्ट करने होते हैं to be in the safe zone. अगर छह से मार्क्स आपके कम आते हैं तो आप एक बार वीडियो को दोबारा देख सकते हैं प्रैक्टिस के लिए, और तब आपके जो मार्क्स हैं वो टेन आउट ऑफ टेन ही आने चाहिए, मेक श्योर that. ठीक है, so you have to be very sure कि फर्स्ट अटेम्प्ट में अगर आपके जीरो वन टू मार्क्स भी है तो वो एक्सेप्टेबल है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सेकंड अटेम्प्ट में you have to score ten on ten. चलिए पहले क्वेश्चन पे चलते हैं आज के। The first question talks about SCO, that is Shanghai Cooperation Organization 2020। पूछा गया है, इसके बारे में बताएं कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो टॉपिक को अंडरलाइन करें सबसे पहले और क्या पूछा है उसको देखें कि करेक्ट पूछा है या इनकरेक्ट पूछा है। जो हमारा हिंदी पोर्शन है इसमें पहले काफी सारी मिस्टेक्स हुआ करती थी, but we are working on it. अभी मुझे नहीं लगता है कि आपको हिंदी पोर्शन के अंदर किसी भी तरीके की त्रुटि या किसी भी तरीके का एरर जो है वो मिलेगा। अगर फिर भी आपको लगता है हिंदी पोर्शन के अंदर अगर आपको एरर मिल रहा है तो आप मुझे अगेन the same address पे at the rate Prince underscore Luthra पे बता सकते हैं। But let me assure you कि जो चांसेस थे एरर के वो हमने काफी हद तक कम कर दिए हैं, because the best of the best are working to make sure कि आपको हिंदी का जो ट्रांसलेशन है वो आप तक पहुंचे, उसमें किसी भी तरीके का एरर ना हो। फिर भी अगर आपको कोई एरर लगता है तो प्लीज मुझे at the rate Prince underscore Luthra पे जरूर बताइएगा। चलिए, India is current chair of SCO 2020, तो यहाँ पे करंटली चेयर कर रहे हैं इंडिया SCO 2020 को। हो सकता है SCO currently comprises eight members, at present इसके अंदर आठ मेंबर्स हैं। For the first time the annual meeting of SCO heads of the state is being held virtually. तो पहली बार ऐसा हुआ है, क्या इससे पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ था कि जो मीटिंग करी गई है SCO हेड्स की, हेड्स ऑफ the states की, वो वर्चुअल तौर पे करी गई है। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं।
चलिए डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले तो जान लीजिए कि जो करंट चेयर है वो इंडिया के पास नहीं है, SCO 2020 की, वो किसके पास है? वो है रशिया के पास। ठीक है, तो यहाँ पे पहली स्टेटमेंट इनकरेक्ट होने की वजह से ए और बी को जल्दी से एलिमिनेट करिए। इसका मतलब सी और डी में से कोई एक आंसर है और जिसमें थर्ड स्टेटमेंट आपकी जो है वो करेक्ट है, दैट इज वर्चुअल समिट जो है वो पहली बार करी जा रही है। इससे पहले वर्चुअल समिट नहीं हुई थी कोविड नाइनटीन पेंडेमिक की वजह से। This is going to be the first time जब वर्चुअल समिट इसकी करी जाएगी। तो तीसरी स्टेटमेंट हमारी करेक्ट हो जाती है। अब सेकंड स्टेटमेंट डिसाइड करेगी कि इसका आंसर क्या है। तो SCO के पास अभी आठ मेंबर्स है करंटली, तो सेकंड स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल ठीक है। कौन कौन से आठ मेंबर्स है वो भी मैं आपको मैप के ऊपर भी दिखाऊंगा और उनके नाम भी बताऊंगा। फिलहाल हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा डी। अपकमिंग ट्यूसडे को ये मीटिंग जो है वो ऑर्गेनाइज करी जाएगी। चलिए एक बार मेंबर्स देख लेते हैं। तो SCO के मेंबर्स यहाँ दे रखे हैं, चाइना है, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India and Pakistan. इसके चार मेंबर्स ऑब्जर्वर कंट्रीज भी हैं, जैसे कि जिसमें कौन कौन है, ईरान है, अफगानिस्तान, बेलारूस एंड मंगोलिया है। ये भी मीट को ज्वाइन करने वाले हैं। अब ये जो आठ मेंबर्स हैं इसको याद रखने के लिए कोई भी निमोनिक्स आप तैयार कर सकते हैं, एक्रोनिम तैयार कर सकते हैं। ओल्ड लेक्चर्स हमारे देखेंगे तो वहां पे कुछ स्टूडेंट्स ने, संजीव ने भी एक, संजीव हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने काफी अच्छा इसको लेकर एक निमोनिक जो था वो कमेंट सेक्शन में लिखा था। अदरवाइज भी आप इसके लिए किक करप्ट, मान लीजिए ये ऑर्गेनाइजेशन जो है SCO ऑर्गेनाइजेशन, इसका मुख्य जो उद्देश्य है, the prime objective is to kick the corrupt, corrupt को किक करना है, तो इससे सारी कंट्रीज आपकी कवर हो जाएंगी। फॉर एग्जांपल के से कजाकिस्तान, आई से इंडिया, के से किर्गिस्तान, सी से चाइना, आर से रशिया, यू से उज्बेकिस्तान, पी से पाकिस्तान, टी से तजिकिस्तान। तो आठ की आठ कंट्रीज किक करप्ट करके आपकी कवर हो जाती हैं। तो ये ध्यान रखिएगा SCO मेंबर्स कौन कौन से हैं। SCO मेंबर्स का मानना यह है कि करप्शन को और करप्ट को किक करना चाहिए, तो किक करप्ट करके आप इसे याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन रैट्स के बारे में है। रैट्स की पूछा गया एक्सटेंशन टू किस चीज की एक्सटेंशन है रैट्स, क्या ब्रिक्स की है, ओ आई सी, SCO की है या बिम्स्टेक की है? सोचिए फिर इसको डिस्कस करेंगे। चलिए तो यहाँ पे रैट्स की फुल फॉर्म सबसे पहले regional anti terrorist structure, that means RATS जो कि SCO का एक ऑर्गन है। सो SCO के ऑर्गन और एक्सटेंशन के तौर पर रैट्स को हम पढ़ते हैं, जिसका परमानेंट ऑर्गन के तौर पर भी जाना जाता है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है? ताशकंद उज्बेकिस्तान के अंदर है। इसके बारे में क्वेश्चन क्यों बनाया? क्योंकि अभी जो मीटिंग होने वाली है वहां पर जो SCO secretary general and executive director हैं रैट्स के, वो भी जो पूरा एड्रेस है पूरी की पूरी गैदरिंग को करने वाले हैं। इस वजह से रैट्स के बारे में भी जानना काफी इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है। मेन काम जो रैट्स का है, नाम से ही पता चल गया होगा, रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर, वो मेन कार्य है इसका कि कॉपरेशन को मेंबर्स के बीच में प्रमोट करना है, तीन इविल्स को खत्म करके, जिसमें एक इविल तो है टेररिज्म, दूसरी है सेपरेटिज्म और तीसरी है एक्सट्रीमिज्म।
ठीक है, तो यहाँ पे टेररिज्म, सेपरेटिज्म और एक्सट्रीमिज्म तीनों को खत्म करके जो भी यहाँ पर मेंबर स्टेट्स हैं उनके बीच में कोऑपरेशन को इंक्रीज करना है, ये रैट्स का मुख्य उद्देश्य है। This is the major objective of RATS. और किसकी एक्सटेंशन है ये? SCO के अंदर आती है। SCO का एक परमानेंट ऑर्गन के तौर पे इसे जाना जाता है। तो सी हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। रैट्स के बारे में अगर मेंस में भी पूछा जाता है, आपको पता है कि रैट्स किसके अंडर आती है और इसका मेन जो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव है वो क्या है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर थ्री बात करता है आर्मेनिया के बारे में। पूछा गया आर्मेनिया के बारे में बताएं, जो दो स्टेटमेंट्स दिए उसमें से कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। पहली कहती है it's a land locked country, ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। It shares a boundary with Iran and Turkey. Iran और टर्की दोनों के साथ ही अपनी बाउंड्री को शेयर करती है। आर्मेनिया की बात हो रही है, आपको पता है आर्मेनिया अजरबैजान के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है और शुशी करके जो बीच में हमने एक रीजन के बारे में पढ़ा था उसको लेकर भी दोनों के बीच में काफी कॉन्फ्लिक्ट था। कल भी इसके ऊपर एक क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था। तो यहाँ पे आपको लोकेशन जो है आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। बताइएगा दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। चलिए एक बार मैप पे देख लेते हैं क्या ये लैंड लॉक्ड कंट्री है। So this is Armenia, so this is a land locked country. चारों तरफ इसके लैंड ही है, यहाँ पे कैस्पियन सी इसको टच नहीं कर रहे हैं। ऊपर रशिया यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, जॉर्जिया है, बाउंड्री नीचे सदर्न डायरेक्शन में ईरान की इसको टच कर रही है और यहाँ पे साउथ वेस्ट डायरेक्शन में टर्की इसको टच कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे is it a landlocked country? तो yes it's a landlocked country. तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है। And the boundaries of Iran and Turkey are touching Armenian border. तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी करेक्ट हो जाती है, आंसर हो जाएगा C. Recently Russian military helicopter जो है उसको आर्मेनिया के अंदर शॉट डाउन किया गया है और दो लोग यहाँ पे मारे गए हैं, ऐसा रशिया का कहना है। और वैसे भी आर्मेनिया अजरबैजान के बीच का जो कॉन्फ्लिक्ट है इसके बारे में कुछ और चीजें जो है आगे आने वाले लेक्चर्स में हम डिस्कस करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ को देखते हैं जो कि ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट को लेकर है। सो this is the question और पूछा क्या गया है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। दिस इज द रिक्वायरमेंट, तो आप अंडरलाइन करें एंड रिक्वायरमेंट को सर्कल में डालें। अब वन बाय वन स्टेटमेंट्स को देखते हैं। पहली कहती है it aims to link capital Male with Sagarmala project. इसका मेन एम क्या है? कैपिटल माले को सागरमाला प्रोजेक्ट के साथ लिंक करना। India will also provide a line of credit for the project. India इसके लिए एक लाइन ऑफ क्रेडिट जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। It is one of the largest such infrastructure venture undertaken in the Maldives. तो one of the largest infrastructure venture है ये जिसको मालदीव में एक्सरसाइज किया जा रहा है। सोचिए फिर डिस्कस करेंगे। चलिए डिस्कस क्यों किया गया? क्योंकि अभी इंडिया और मालदीव्स ने चार पैक्ट्स, फोर पैक्ट्स को, जिसमें एक हंड्रेड मिलियन का ग्रांट भी दिया गया है इस कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स को लेके, वो साइन किए गए हैं। 100 मिलियन ग्रांट के अलावा 400 मिलियन के लिए यहाँ पे एक क्रेडिट लाइन जो है वो भी प्रोवाइड करी जाएगी। किस चीज के लिए? ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट के लिए, जिसे शॉर्ट में कहते हैं जीएमसीपी। ध्यान रखिएगा इस चीज को। यहाँ पर मालदीव्स को फाइनेंशियल हेल्प दी जा रही है ताकि अपनी कैपिटल को, वो कैपिटल माले को आसपास के जो उसके इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं उनके साथ वो कनेक्ट कर ले, जो कि अभी हम मैप पे देखेंगे भी सही। ठीक है, तो फिलहाल के लिए 100 मिलियन दिया गया है, 400 मिलियन की यहाँ पे क्रेडिट लाइन दे रखी है। टू साइड्स ने डिस्कस किया कि कैसे रीजनल ट्रेड और कनेक्टिविटी को बढ़ाया जा सकता है, इकोनॉमिक कॉपरेशन को बढ़ाया जा सकता है और दोनों कंट्रीज के अंदर टूरिज्म को भी इंक्रीज किया जा सकता है पेंडेमिक के टाइम पे खास तौर पे। और दोनों ने एयर बबल को बनाने की भी बात करी है कि किस तरीके से ट्रांसपोर्ट एयर बबल जो है वो भी दोनों कंट्रीज के बीच में क्रिएट किया जा सकता है। तो यहाँ पे अगर हम पहली स्टेटमेंट को देखें, क्या यहाँ पे कैपिटल माले को सागरमाला प्रोजेक्ट से कनेक्ट करने की बात करी गई है? नहीं, सागरमाला का इससे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि कैपिटल माले को तीन इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं, उनसे नेबरिंग आइलैंड्स, उनसे कनेक्ट करने की बात करी गई है। कौन कौन से आइलैंड है वो मैं बता देता हूं, जैसे कि जस्ट अ सेकेंड, पहला है इसके अंदर विलिंगली, सेकंड है गुल्ही फाहू, थर्ड है थीला फूशी। इन तीन आइलैंड से कनेक्ट करने की बात करी गई है। सेकंड की बात करें, India will provide a line of credit, तो यस लाइन ऑफ क्रेडिट देने की भी बात करी गई है। सेकंड स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। तीसरी स्टेटमेंट काफी इजी और काफी कॉमन सेंस वाली थी कि यहाँ पे one of the largest infrastructure project होने वाले हैं। Of course one of the largest होगा तभी तो न्यूज में आया, अगर छोटा मोटा प्रोजेक्ट होता तो न्यूज में ही क्यों आता। तो आंसर हमारा यहाँ हो जाएगा डी, सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट हो जाती है। मालदीव्स की लोकेशन जो है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो दिस इज माले, जिसको कनेक्ट करने की बात करी जा रही है वेरियस आइलैंड्स के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, which is question number 5, जो कि मालदीव्स को लेकर ही है, क्योंकि चार अभी पैक्ट्स जो है वो साइन करें, इस वजह से न्यूज में था माले। और मालदीव्स, मालदीव्स के ऊपर पूछा गया तीन स्टेटमेंट देखे कि बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। पहली स्टेटमेंट कहती है it is a small archipelagic island country in South East Asia. South East Asia के अंदर ये एक छोटी आइलैंड कंट्री है। It is situated in Bay of Bengal, Bay of Bengal के अंदर ये लोकेट करती है। It lies south west of Sri Lanka and India, India और श्रीलंका के साउथ वेस्ट में ये फॉल करती है। सोचिए फिर इसको डिस्कस करते हैं। चलिए, काफी इजी क्वेश्चन है, रीजन बीइंग क्योंकि मैप में मालदीव्स की लोकेशन काफी लोगों को पता होती है। अगर आपको फिर भी इजी नहीं लगा कोई बात नहीं, आज आप इसकी लोकेशन को देख लेंगे और उसके बाद फिर ये क्वेश्चन आपका कभी भी गलत नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट दोनों ही एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है। एक तरफ तो आप कह रहे हैं कि श्रीलंका और इंडिया के साउथ वेस्ट में है, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि बे ऑफ बंगाल में है। क्योंकि देखिए अगर हम दिस इज आर नेशन और ये आपका श्रीलंका है, अगर दिस इज इंडियन पेनिनसुला, ये आपका श्रीलंका है। अगर हम कहें साउथ वेस्ट में है, मतलब साउथ वेस्ट डायरेक्शन कौन सी होती है, दिस इज East west north south, south west ये डायरेक्शन होती है, मतलब मालदीव्स कहीं ना कहीं यहां होना चाहिए। और दूसरी तरफ हम कह रहे हैं कि ये बे ऑफ बंगाल में फॉल करता है। बे ऑफ बंगाल कहाँ है? बे ऑफ बंगाल तो ईस्टर्न डायरेक्शन में है, और अगर हम श्रीलंका और इंडिया की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में है। मतलब हम एक सेकंड स्टेटमेंट में कह रहे हैं कि मालदीव्स यहाँ पे फॉल करता है, थर्ड स्टेटमेंट में कह रहे हैं कि यहाँ पे फॉल करता है। तो दोनों तो करेक्ट हो ही नहीं सकते, या तो बे ऑफ बंगाल में फॉल करेगा या फिर वो कहाँ पे साउथ वेस्ट डायरेक्शन श्रीलंका और इंडिया की में फॉल करेगा। तो यहाँ पे दोनों में से एक स्टेटमेंट ही ठीक होगी, दोनों करेक्ट नहीं हो सकती। क्योंकि दोनों करेक्ट नहीं हो सकती इस वजह से डी को आप एलिमिनेट कर दीजिए। अब या तो सेकंड होगा या थर्ड होगा। इससे इजी करने के लिए पहली स्टेटमेंट को सबसे पहले देखते हैं। क्या एक आइलैंड कंट्री है जो कि साउथ ईस्ट एशिया में फॉल करती है? So it is in South Asia not South East Asia. तो ये साउथ ईस्ट एशिया में नहीं है, साउथ एशिया के अंदर है। तो पहली स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाती है। अगर आपने पहली स्टेटमेंट इनकरेक्ट कर दी तो मतलब ए और बी आंसर हो ही नहीं सकते। अपने आप आंसर क्या आ गया, एलिमिनेशन से सी इसका आंसर आ गया। It means सिर्फ थर्ड स्टेटमेंट जो है वो ठीक है, ये बे ऑफ बंगाल में फॉल नहीं करती है। ये कहां पे फॉल करती है? ये south west direction of India Sri Lanka fall करती है। ठीक है, तो ये मैप रिलेटेड क्वेश्चन जो है आपको विजुअल मेमोरी डेवलप करनी पड़ेगी, एलिमिनेशन डेवलप करना पड़ेगा, उसके बाद ये सब ईजी हो जाएंगे आपके लिए। चलिए कुछ और चीजें देख लेते हैं मालदीव्स को लेके। तो लोकेशन मैंने आपको बता दी, साउथ एशिया में है, साउथ ईस्ट एशिया में नहीं है। मैप पे मैं अभी आपको दिखाऊंगा। It is situated in the Arabian Sea, Arabian Sea में फॉल करती है, ना कि बे ऑफ बंगाल के अंदर। आपको पता है बे ऑफ बंगाल की लोकेशन ये है, अरेबियन सी की लोकेशन ये है, तो यहाँ पे मालदीव्स फॉल करता है। It lies south west of Sri Lanka and India about 700 kilometres from the Asian continent's mainland. Mainland से 700 किलोमीटर जो है दूर ये फॉल करता है। आर्किपेलागो है, आइलैंड कंट्री है। Maldives became a founding member of SAARC and non align movement. जो हमारा सार्क है और नाम है, इसका एक फाउंडिंग मेंबर भी है मालदीव्स, ध्यान रखिएगा। चलिए सो मैप पे देख लीजिए। So this is the location of Maldives. ये इंडिया है, नीचे श्रीलंका है और साउथ वेस्ट डायरेक्शन में मालदीव्स है। चलिए सो प्रीलिम्स प्लस मेंस का जो गाइडेंस प्रोग्राम है काफी सारे स्टूडेंट्स ने ज्वाइन किया है। इसमें वीडियो सीरीज आपको प्रोवाइड कराई जाती है, पीडीएफ मिल जाती है इसके अंदर आपको, और काफी सारे क्विजेज जो है वो भी प्रैक्टिस करने के लिए मिल जाते हैं। इसके अंदर स्पेक्ट्रम थ्रू एमसीक्यू हो, spectrum through animation, Indian polity through MCQ, art and culture की वीडियो सीरीज जो है उस पर हम काम कर रहे हैं, जिसमें हमारी स्पेक्ट्रम की जो पूरी सीरीज है वो तो कंप्लीट भी हो चुकी है। मेंस की इसके लिए टेस्ट सीरीज आपको 2020 और 21 दोनों के लिए मिल जाती है। साथ में प्रीलिम्स की इस साल की टेस्ट सीरीज आपको 2021 के लिए मिल जाएगी, जिसमें सी सेट के भी टेस्ट होंगे और राउंड द ईयर जो इंटरव्यू गाइडेंस है वो तो आपको मुझसे मिल ही जाती है। दो साल का इसका वैलिडिटी पीरियड है। It means prelims plus mains plus interview and even after that जो लबासना की आपकी जर्नी होने वाली है और साथ में ही पोस्टिंग जो आपकी होने वाली है वहां पर भी आप चाहें तो मुझसे गाइडेंस ले सकते हैं। उसके कंसर्निंग कोई भी क्वेश्चन जो होगा आपका पूछ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, which is question number 6, जो कि बात कर रहा है एनजीटी के बारे में, National Green Tribunal के बारे में पूछा गया। बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। पहली कहती है it comprises of a chairperson, इसमें एक चेयरपर्सन होते हैं, they hold an office for a term of 5 years, 5 साल का उनका कार्यकाल रहता है, टेन्योर रहता है।
they are eligible for reappointment. Reappointment का भी इसके अंदर एक प्रोविजन डाला गया है, एक प्रावधान रखा गया है। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर इसको डिस्कस करेंगे। चलिए सबसे पहले तो जान लीजिए कि यस, एनजीटी जो हमारी एक बॉडी है, अभी रिसेंटली एनजीटी ने डायरेक्टिव्स दिए थे कि जहां पर जो एयर एम्बिएंट क्वालिटी है वो पुअर या इससे भी नीचे है, वहां पर फायर क्रैकर्स के जो सेल परचेज होगा वो बैन कर दिया जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके के डायरेक्टिव जो है एनजीटी के द्वारा टाइम टू टाइम दिए जाते हैं। अराउंड एक महीने पहले भी कुछ इस तरीके का डायरेक्टिव दिया गया था कि जहां पर भी एयर क्वालिटी विंटर्स आने की वजह से डिग्रेड हो रही है, वहां पर एनसीआर रीजन के अंदर स्टेप्स लेने शुरू कर देने चाहिए। तो एनजीटी के जो डायरेक्टिव्स थे, अभी हमने सेल और यूज ऑफ फायर क्रैकर्स के बारे में पढ़ा था, सिटीज जो कि पुअर या उससे भी बिलो एयर क्वालिटी है जहां पर only green crackers would be permitted to be sold in the region where ambient air quality fell under the moderate. जहां पे मॉडरेट से नीचे चली गई है वहां पे सिर्फ ग्रीन क्रैकर्स को यूज किया जा सकता है, ऐसा एनजीटी का कहना था। तो अब आते हैं क्या इसके अंदर चेयरपर्सन होते हैं, तो यस, इसके अंदर एनजीटी के अंदर एक चेयरपर्सन होते हैं, ठीक है, और चेयरपर्सन का जो कार्यकाल होता है पांच साल का रहता है, बिल्कुल ठीक है, तो दोनों स्टेटमेंट ठीक हो जाती है, लेकिन री अपॉइंटमेंट का यहाँ पर प्रोविजन जो है वो नहीं डाला गया है, तो इस वजह से आंसर क्या हो जाएगा हमारा, D will be the correct answer. चलिए कुछ और चीजें देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर बात करी जाए ट्रिब्यूनल के अंदर क्या क्या होता है, ट्रिब्यूनल के अंदर चेयरपर्सन होते हैं, जुडिशियल मेंबर्स होते हैं, एक्सपर्ट मेंबर्स होते हैं। They shall hold office for a term of five years, तो पांच साल का टेन्योर उनका है, and they are not eligible for reappointment. Reappointment का जो प्रोविजन है वो उनको नहीं दिया गया है। Chairperson of the NGT is retired जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, तो चेयरपर्सन कौन हो सकते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज हैं वो इसके लिए क्वालिफाइड होते हैं। एंड साथ में ही chairperson is appointed by central government consultation with chief justice of India, तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट और सीजीआई के साथ कंसल्टेशन की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, which is question number seven. Question number seven जो बात कर रहा है टाटा एमडीज चेक के बारे में बात कर रहा है, पूछा कि इसके बारे में बताएं गलत कौन सी स्टेटमेंट है, इनकरेक्ट कौन सा है। पहली स्टेटमेंट कहती है it is world's first CRISPR Cas nine based diagnostic tool to be launched globally. तो ये दुनिया का पहला CRISPR Cas nine based diagnostic tool है जिसे ग्लोबली लॉन्च किया जा रहा है, हो सकता है। The test though is quicker is not cost effective at this stage. अभी जो है इसमें रिजल्ट्स तो आपको जल्दी मिल जाते हैं लेकिन अभी कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है, महंगा है काफी, हो सकता है आगे आने वाले टाइम में इसे सस्ता कर दिया जाए। Third, it was named after the fictional Bengali detective Feluda who stars in a series of novels by film maker Satyajit Ray. तो इसका जो नाम है वो एक फिक्शनल बंगाली डिटेक्टिव है फेलुदा, उनके नाम पे रखा गया, जो कि सत्यजीत रे जो फिल्म मेकर थे उनके नॉवेल्स की एक सीरीज जो थी उसमें मिलता है आपको। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए this particular test is कंपेरेटिवली क्विकर, तो जल्दी इसके रिजल्ट्स आपको मिल जाते हैं, ज्यादा टाइम वेट नहीं करना पड़ता। And this is cost effective too, तो कीमत के मामले में भी ये कम है, जो अगर अभी हम आरटीपीसीआर जो यूज कर रहे हैं, गोल्ड स्टैंडर्ड आरटीपीसीआर, इससे कंपेयर करते हैं तो। And it uses a readily available machine जिसको कहते हैं thermocycler, which will help in scaling up testing, तो टेस्ट को स्केल करने में हेल्प करता है। तो सेकंड स्टेटमेंट तो हमारी इनकरेक्ट हो जाती है क्योंकि ये कोई महँगा टेस्ट नहीं है, काफी कॉस्ट इफेक्टिव है। न्यूज में क्यों था? क्योंकि Tata medical and diagnostic limited, Tata MD जिसे कहते हैं, health care venture of Tata group, announced, उन्होंने अनाउंस किया launch of TataMD's CHECK. Tata MD check को उन्होंने अनाउंस किया है, which is the gene editing technology CRISPR based test. ये जो पर्टिकुलर टेस्ट है CRISPR टेक्नोलॉजी, आपने CRISPR कैस नाइन के बारे में सुना होगा, जिसके बारे में नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, आपको और भी पता चल जाएगा उसके बारे में, या फिर जो अगर आपने पढ़ा हुआ है उसके बारे में वो आपको याद आ जाएगा। उस टेक्नोलॉजी पे ये बेस्ड टेस्ट है और ये डेवलप किया गया है, developed by the researcher from CSIR Institute of Genomics and Integrative Biology के द्वारा। उस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी के ऊपर ये टेस्ट बेस्ड करता है। तो पहली स्टेटमेंट आपकी यहाँ पर करेक्ट हो जाती है, CRISPR कैस नाइन टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। और जो तीसरी स्टेटमेंट की इसका नाम जो फेलूदा है वो कैसे पड़ा, वो भी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। चलिए एक इन्फोग्राफिक के थ्रू देखिए इसको। So Feluda is the nickname of a fictional private detective in a series of popular Bengali novels, short stories and film written and directed by Satyajit Ray. The team that developed the test has quite a few Feluda enthusiasts. Feluda जो है बेसिकली एक इंडियन शर्लक होम्स कैरेक्टर का नाम है। तो आपने वैसे शर्लक होम्स जरूर देखा होगा, लेकिन this is the Indian version of Sherlock Holmes जिसके ऊपर टेस्ट का नाम रखा गया। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 को देखते हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है CRISPR टेक्नोलॉजी के बारे में। CRISPR टेक्नोलॉजी के बारे में यहाँ पे दो स्टेटमेंट दे रखी है। पहली स्टेटमेंट कहती है CRISPR is a family of DNA sequence found in the genomes of prokaryotic organism such as bacteria and archaea. CRISPR जो है एक फैमिली ऑफ डीएनए सीक्वेंसेस हैं जो कि जीनोम्स में मिलता है। कौन से? प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म जैसे कि बैक्टीरिया या आर्किया हो सकता है। Cas nine protein which plays a vital role in the immunological defence of certain bacteria against DNA virus. Cas nine protein जो है जो कि एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किस चीज के लिए? इम्यूनोलॉजिकल डिफेंस के लिए। किसके हिसाब से? Certain bacteria against DNA viruses से। And is heavily utilise in genetic engineering application, और काफी ज्यादा इसका इस्तेमाल किया जाता है जेनेटिक इंजीनियरिंग एप्लीकेशन के अंदर। तो सोचिए दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट ठीक है, फिर इसको डिस्कस करेंगे। पहली स्टेटमेंट को देखें अगर CRISPR क्या ये एक फैमिली ऑफ डीएनए सीक्वेंसेस हैं, तो yes, CRISPR is a family of DNA sequences जो कि प्रोकैरियोटिक जीनोम्स के अंदर मिलता है। प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स कौन से होते हैं? दीज आर द ऑर्गेनिज्म जो कि माइक्रोस्कोपिक होते हैं, सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो कि सिंगल सेल जिसमें एक ही सेल होता है, वो जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उन्हें प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म कहा जाता है, जैसे कि बैक्टीरिया और आर्किया। तो पहली स्टेटमेंट आपकी ठीक हो जाती है। सेकेंड स्टेटमेंट की बात करें कैस नाइन की, कैस नाइन प्रोटीन जो है क्या ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इम्यूनोलॉजिकल डिफेंस के लिए? तो यस, इम्यूनोलॉजिकल डिफेंस के लिए काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। डीएनए वायरस हो, प्लास्मिड्स हो, इसके अगेंस्ट में आपको सुरक्षा प्रदान करता है।
साथ में ही जेनेटिक इंजीनियरिंग की जो वेरियस एप्लीकेशंस होती हैं, जहां जहां पे भी इसको आप अप्लाई कर सकते हैं, वहां पर कैस नाइन प्रोटीन का इस्तेमाल किया जाता है। कैस नाइन की फुल फॉर्म क्या है? This is Cas nine, C stands for CRISPR, A S stand for associated, so CRISPR associated protein nine, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कलेक्टिवली दोनों को देखा जाए, CRISPR कैस नाइन आपने पढ़ा भी होगा इसके बारे में, CRISPR Cas nine is a gene editing technique. तो हमारे जो जीन्स होते हैं उनको एडिट करने की एक टेक्निक होती है जिससे कि आप ऑर्गेनिज्म के जीनोम को मॉडिफाई या चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने सुना होगा जीन एडिटिंग के अंदर किसको किस तरीके के फीचर्स देने किसी भी इंडिविजुअल को या ऑर्गेनिज्म को, वो दिए जा सकते हैं। जो भी बर्थ रिलेटेड डिफेक्ट्स होते हैं, बीमारियां होती हैं, डिसीजेज होती हैं, उनको भी जीन एडिटिंग करके खत्म किया जा सकता है। तो दोनों स्टेटमेंट्स हमारी यहाँ पर ठीक है। एप्लीकेशन मैंने आपको बता दी, आंसर हमारा हो जाएगा कि। तो यहाँ पे देख लीजिए किस तरीके से आपको एक क्रूड वे में बताया हुआ है कि मान लीजिए Cas nine protein forms a complex with guide RNA in a cell. ये आपका सीक्वेंसिंग है, डीएनए सीक्वेंसिंग, और इस पोर्शन को मान लीजिए आप हटाना चाहते हैं और इसकी जगह कोई और, यहाँ पे मान लीजिए इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर बिल्कुल क्रूड वे में मैं आपको बता रहा हूँ कोई प्रॉब्लम है और इसी वजह से इस प्रॉब्लम को आप हटाना चाहते हैं। इसकी जगह दूसरा आपने एक प्रोग्राम करके एक और पार्ट डिजाइन किया हुआ है जिसको आप इंसर्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे CRISPR कैस नाइन टेक्निक से आप इतने पोर्शन को एडिट करके निकाल देते हैं क्योंकि इसमें जीन एडिटिंग ही करा जाती है, आपने निकाल दिया यहाँ पे, और इसकी जगह जो प्रोग्राम्ड डीएनए है उसको इंसर्ट कर देते हैं। तो मान लीजिए पूरी सीक्वेंसिंग के अंदर इतने पोर्शन में अगर प्रॉब्लम है तो इसको जीन एडिटिंग करके आप निकाल देते हैं, खत्म कर देते हैं, और एक नया प्रोग्राम्ड जो आपने डीएनए बनाया हुआ है उसको इस पोर्शन के अंदर इंसर्ट कर देते हैं ताकि जो पूरा सीक्वेंसिंग है वो सही तरीके से काम करे। तो क्रूड वे में CRISPR कैस नाइन इस तरीके से ये टेक्नोलॉजी काम करती है। चलते हैं नाइन्थ क्वेश्चन के ऊपर जो कि श्री शक्ति चैलेंज के बारे में पूछा गया, what is the objective of Shri Shakti challenge, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? पहली स्टेटमेंट कहती है to harness the solar energy, solar energy को हार्नेस करना, विमेन लेड स्टार्टअप को एनकरेज करना, तो विमेन स्टार्टअप जो होते हैं उनको एनकरेज करना, make anti satellite missile, anti satellite missile को बनाना इसका एक ऑब्जेक्टिव है। नन ऑफ द अबव, इसमें से कुछ भी नहीं है। सोचिए what is the major objective of Shri Shakti challenge. आपने गवर्नमेंट के माई गव इनिशिएटिव के बारे में तो सुना ही होगा। तो my gov launched COVID nineteen Shri Shakti challenge अप्रैल के महीने में इसे लॉन्च किया गया था और ये यूएन विमेन के साथ कोलैबोरेट करके इसको स्टार्ट किया गया था ताकि जो भी विमेन लेड स्टार्टअप्स हैं, जो भी innovation solutions women led startups ने दिए हैं, उनको एनकरेज किया जा सके। तो यहाँ पे to encourage women led startups, B is the correct answer. Six ऐसे स्टार्टअप्स जो हैं जिनको विमेन चला रही हैं उनको यहाँ पर जो प्राइजेज है, अवार्ड्स जो हैं वो दिए गए हैं। बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
आज का जो लास्ट क्वेश्चन है वो Delhi special police establishment act के बारे में है। पूछा गया इसको लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है according to section 6 of the act all states except Delhi and UTs have the discretion to give their consent to the CBI for a probe in a state. तो यहाँ पे सेक्शन 6 के हिसाब से जितने भी स्टेट्स हैं, सिर्फ दिल्ली और यूटीज मतलब जो यूनियन टेरिटरीज है उनको छोड़ के यहाँ पे डिस्क्रिप्शन होती है कि सीबीआई को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए हाँ कहना है या ना कहना है, बेसिकली कंसेंट अपनी देनी है या नहीं देनी है। It led to establishment of CBI. तो जो डीएसपीई एक्ट है इसी से ही सीबीआई का एस्टेब्लिशमेंट हुआ है। सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं। Delhi special police establishment act के बारे में जाना जाए तो यहाँ पे सबसे पहले तो जान लीजिए कि जो सीबीआई का एस्टेब्लिशमेंट हुआ है वो इसी के अंडर हुआ है। तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है। अगर हम पहली स्टेटमेंट की बात करें, under section 6 of the act जितने भी स्टेट्स हैं दिल्ली और यूटी को छोड़कर, वहां पर उनको अपनी कंसेंट देनी जरूरी होती है सीबीआई को अगर किसी भी मामले के अंदर इन्वेस्टिगेशन करना है तो। अभी क्या हो रहा है देखिए, वैसे यूजुअली होता भी यही है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है और स्टेट गवर्नमेंट, अगर वहां पे डिफरेंस होता है, देखिए अगर सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट सेम होगी तो तो सीबीआई इंक्वायरी की बात बनती ही नहीं है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट अलग है, स्टेट गवर्नमेंट अलग है, तो बहुत बार ऐसा होता है कि सीबीआई इंक्वायरी स्टार्ट करने की कोशिश करी जाती है और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो इस चीज़ को मना करती है, डेफिनेटली मना भी करेंगी। रिसेंटली पंजाब ने भी जस्ट लाइक अदर स्टेट्स, क्योंकि सेंट्रल में गवर्नमेंट अलग है, पंजाब में गवर्नमेंट अलग है, सेंट्रल में गवर्नमेंट अलग है, बाकी स्टेट्स के अंदर गवर्नमेंट अलग है। जैसे आप झारखंड की बात करें, केरला, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, राजस्थान, छत्तीसगढ़ की बात करें, तो उनकी वहां पे जो गवर्नमेंट है वो सेंटर से अलग है। इस वजह से उन्होंने सीबीआई इन्वेस्टिगेशन के लिए अपनी कॉन्सेंट नहीं दी और पंजाब ने भी रिसेंटली ऐसे किया, क्योंकि आप जानते हैं फार्मर्स बिल को लेके सेंट्रल गवर्नमेंट और जो पंजाब गवर्नमेंट है इनके बीच के रिलेशंस पहले तो अच्छे हुआ करते थे, लेकिन अभी फार्मर्स बिल की वजह से जो मिनिस्ट्री है उसको भी छोड़ दिया गया है और यहाँ पे जो रिलेशंस है उसमें भी एक तरीके का मनमुटाव हमें देखने को मिला है। पॉलिटिकल न्यूज हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन देखिए पॉलिटिक्स की वजह से सीबीआई किस तरीके से क्वेश्चन में आ जाती है वो इंपॉर्टेंट है। जैसे पंजाब ने अभी सीबीआई को कॉन्सेंट अपनी नहीं दी है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, जैसे कि बाकी नॉन बीजेपी स्टेट्स जो है वो कर रहे हैं, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। तो अगेन पॉलिटिकल न्यूज को समझने के लिए आप यूज करिएगा, अदरवाइज एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसके कोई भी एप्लीकेशन ज्यादा आपको नहीं मिलेगा। पहली स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हो जाती है, दिल्ली यूटी को छोड़ के बाकी की जो स्टेट्स हैं उनको अपनी कॉन्सेंट जो है वो यहाँ पर देनी पड़ती है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, C will be the correct answer. ध्यान रखिएगा किस एक्ट के अंदर बनी है ये भी आपको पता होना चाहिए। 10 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट होते हैं। अभी मैं आपको रिवीजन कराऊंगा, रिवीजन के बाद हम प्रीलिम्स का एक क्वेश्चन देखेंगे और फिर विनर ऑफ द डे देखेंगे और मेंस का एक क्वेश्चन जो काफी इंपॉर्टेंट है वो देखेंगे। 30% मोर रिटेंशन आपकी होने वाली है अगर आप ये 2 मिनट रिवीजन के लिए एवरीडे बेसिस पे मिस नहीं करते, तो इस पोर्शन को आप बिल्कुल मिस मत करा करिए। चलिए शुरुआत हमारी हुई थी SCO से, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन से हमने पढ़ा था। करंट चेयर किसके पास है? रशिया के पास है, ध्यान रखिएगा इंडिया के पास नहीं है। इसमें आठ मेंबर्स होते हैं और वर्चुअल मीटिंग पहली बार इसकी करी जा रही है। आठ मेंबर्स के नाम मैंने आपको बताए थे कि SCO को ध्यान रखिएगा, इसका मेजर ऑब्जेक्टिव वैसे ये है नहीं, सिर्फ याद रखने के लिए किक करप्ट, करप्ट को किक करना, इस किक करप्ट एक्रोनियम को आप याद रखेंगे तो आपको आठों कंट्रीज के जो नाम है वो याद हो जाएंगे। चलिए इसके बाद RATS जो कि SCO का ही एक एक्सटेंशन है, इसका एक परमानेंट ऑफिस है, इसके बारे में देखा था, जिसका मुख्य कार्य टेररिज्म सेपरेशन और एक्सट्रीमिज्म को दूर करना है ताकि मेंबर स्टेट्स के बीच में कॉपरेशन को इंक्रीज किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री में हमने देखा था आर्मेनिया की लोकेशन के बारे में। लैंडलॉक्ड कंट्री है, अगर हम देखें साउथ वेस्ट डायरेक्शन में टर्की से, सदर्न डायरेक्शन में ईरान को टच कर रही है। अजरबैजान, आर्मेनिया न्यूज में है काफी आपस के कॉन्फ्लिक्ट को लेकर, ध्यान रखिएगा इसको। ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कशन हमारा हुआ था। कैपिटल माले जो है इसका जो कनेक्टिविटी है आसपास के तीन आइलैंड से कराया जा रहा है, जो हमने देखा था यहाँ पे 100 मिलियन डॉलर्स दिए गए हैं और एक लाइन ऑफ क्रेडिट 400 मिलियन डॉलर की भी यहाँ पर एक्सटेंड करी गई है। इंफ्रास्ट्रक्चर को इंक्रीज करना मुख्य कार्य है, इस चीज के ऊपर हमने डिस्कशन किया था यहाँ पर, और इसकी लोकेशन जो थी माले की वो भी देखी थी। माले के ऊपर और चीज देखी थी, आइलैंड कंट्री है, कहां पे लोकेट करती है? साउथ एशिया के अंदर, ना कि साउथ ईस्ट एशिया के अंदर। और जो लोकेशन इसकी थी कहां पे थी? इसकी थी अरेबियन सी के अंदर, ना कि बे ऑफ बंगाल के अंदर। ये चीज पे ध्यान रखिएगा। श्रीलंका के रिस्पेक्ट में, इंडिया के रिस्पेक्ट में ये साउथ वेस्ट डायरेक्शन में फॉल करती है। देन क्वेश्चन नंबर सिक्स में एनजीटी के बारे में देखा था। चेयरपर्सन होते हैं, पांच साल का कार्यकाल रहता है, रीअपॉइंटमेंट की पॉसिबिलिटी यहां पर नहीं रहती है, ये चीज भी ध्यान रखिएगा। देन टाटा एमडी चेक के बारे में देखा था, CRISPR कैस नाइन टेक्नोलॉजी को यूज किया गया है, फेलूदा नाम क्यों दिया गया ये भी हमने देखा था, और जो CRISPR कैस नाइन टेक्नोलॉजी है इसके बारे में भी हमने अच्छे से जाना था। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट हमारा एडिटिंग कैसे करी जाती है ये भी हमने एक क्रूड वे में समझा था कि किस तरीके से बैड पोर्शन को निकाल के प्रोग्राम डीएनए को डाल दिया जाता है। Next Shri Shakti challenge women startups को एनकरेज करने के लिए स्टार्ट किया गया था माईगव के द्वारा और यूएन विमेन के द्वारा, ये भी हमने देखा था। Finally Delhi special police establishment act CBI का एस्टेब्लिशमेंट हुआ है और यहाँ पे स्टेट्स जो हैं उनकी कॉन्सेंट की जरूरत पड़ती है, जो हमने यहाँ पर जाना था कि पंजाब का केस अभी न्यूज में था। तो यहाँ पे थर्टी परसेंट रिटेंशन जो होगी आपकी इंक्रीज होगी जस्ट बिकॉज आपने रिवीजन कर लिया है, which is a good thing. Prelims के अंदर जो क्वेश्चन है the term basic law sometimes किस के रेफरेंस में यूज करी जाती है, मुझे आप यहाँ पे उस लोकेशन, उस रीजन का नाम बताइएगा जिसके कंसर्निंग बेसिक लॉ यूज किया जाता है। अगर आपको इसका पर्पस पता ये है क्या तो भी जरूर कमेंट सेक्शन के अंदर लिख दीजिएगा। चलिए मेंस के लिए जो क्वेश्चन आपको आंसर करना है, do you think CBI is a caged parrot as once described by Supreme Court of India? कुछ साल पहले अगर आपको याद हो कि ये पर्टिकुलर टर्मिनोलॉजी यूज करी गई थी सीबीआई के लिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो आपको वही डिस्क्राइब करना है कि आपको लगता है कि सीबीआई एक केज्ड पैरेट है, एनालाइज करिए, बताइए कि क्या ये जो स्टेटमेंट बनाई गई है, बताई गई है, वो सही है कि नहीं है, और उसे जस्टिफाई भी करिएगा। अपने आंसर्स को netmock डॉट कॉम के ऊपर आप सबमिट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे जो लिंक आपको पीडीएफ के अंदर मिलेगा exam dot netmock dot com पे जाकर वहां पर भी सबमिट कर सकते हैं। लास्ट टाइम जिसने क्वेश्चन का आंसर करेक्ट किया है वो है एमडी अकील, और यहाँ पे इन्होंने करेक्ट आंसर दिया है।
एमएचआरडी का नाम बदल के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन किया गया, लेकिन एमडी अकील को चूज करने का रीजन ये था क्योंकि अकील आपने सुना होगा कि हमने मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग का नाम भी चेंज किया है, तो वो वैसे हमारा करेक्ट आंसर था। आपने जो दिया वो भी करेक्ट है, लेकिन इस नाम को बदले हुए कुछ टाइम हो चुका है। अभी मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग का नाम बदल के ministry of ports and shipping करके रखा गया है, तो ये चीज प्लीज आप ध्यान रखिएगा। चलिए, जो मार्क्स है अपने कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। अगर छह या छह से ज्यादा आपने स्कोर किया then you are in the safe zone. Less than six score किया है तो दोबारा से वीडियो को जरूर अटेम्प्ट करिएगा। अदरवाइज भी 24 आवर्स में रिवीजन करना एक बार जरूरी होता है, तो 24 आवर्स में एक बार वीडियो को जरूर देख लीजिएगा दोबारा से, और नोट्स अपने जरूर रिवाइज कर लीजिएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप के अंदर मिल जाएगी। कोई भी आपका डाउट है तो at the rate Prince underscore Luthra, underscore लगाना जरूरी है, प्रिंस अंडरस्कोर लूथरा के ऊपर आप मुझे सर्च करके पूछ सकते हैं। बेल आइकन को 40% लोगों ने अभी भी प्रेस नहीं किया हुआ है, उसको प्रेस करिए ताकि नोटिफिकेशन आपके मिस ना हो। Thanks for watching.